हेलो एवरिवन, वेलकम बैक टू आवर चैनल, इन्परडस, वी होप यू आ डूइंग वल तो आज की वीडियो मौलाना आजाद इंस्टिट्यूट आफ टेंटल साइंस पर होने वाली है तो वीडियो में इस कॉलेज की लोकेशन, इस्टैबलिश्मेंट, सीट मैट्रिक्स, फी स्ट्रक्चर और काटेग्रिवाइज जानेंगे की मिनिमम कितने मार्क्स चाहिए होंगे नी 2023 में इस कॉलेज में BDS के लिए तो वीडियो काफे इंफर्मेटिव होगे तो वीडियो को इन तक देखना और वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलना तो वीडियो की टॉपिक पर आने से पहले हम आपको बता दे कि हमने ओलन्स एंड टॉप स्टेट मेडिकल कॉलेज की कट आफ एंड एक्सपेक्टेट कट आफ नी 2023 के लिए चैनल पर कवर किये तो आप में उन वीडियो को भी जाकर चेक आउट कर सकते हैं उन वीडियो की लिंक आफ को आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों में मिल जाएगी तो बिना देर की वीडियो के टॉपिक पर आते हैं सो मौलाना अजाद इंस्टिट्यूट ऑफ टेंटल साइंसिस की बेसिक्स डिटेल पर आते हैं सो ये कॉलेज बैली में लोकेड़ है इसकी इस्टैबलिश्मेंट की बात करें तो इसकी इस्टैबलिश्मेंट नाइंटीन हंड़ेटी त्री में होई थी इसकी कैंपस एरिया अराम थर्टी एकड़ की है कॉलेज की ओफीसिल वेबसाइट की बात करें तो www.mits.ac.in है पर आते हैं सो बीडियेस एक्सपेक्टेड को टॉफ फोर मौलाना आजाद इंस्टीट ओफ टेंटल साइंसेज आर अंडिजर्ट के लिए एक्सपेक्टेड मार्क्स नी 2023 में 578 प्लस तक हो सकती है OBC के लिए एक्सपेक्टेड मार्क्स नी 2023 में 574 प्लस तक हो सकती है EWS के लिए एक्सपेक्टेड मार्क्स नी 2023 में 545 प्लस तक हो सकती है SC के लिए एक्सपेक्टेड मार्क्स नी 2023 में 465 प्लस तक हो सकती है ST के लिए expected marks May 2023 में 390 प्लस तक हो सकती है So ये थी मौलाना अजाद Institute of Tental Sciences की BDS की expected cut-off May 2023 के लिए Hope so आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अब हम आपसे मिलते हमारे next वीडियो के साथ तब तक के लिए Goodbye, Take Care and Thank You So Much For Watching And Don't Forget To Like and Share This Video With Your Friends